नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजिश और आप देख रहे हैं एंजल टेक अनेलिसिज मैं आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Learn Technical Analysis with me chapter 12 में तो आज मैं जो आप लोग के लेकर आया हूँ उसका नाम है falling wedge pattern तो पहले हम इसके बारे कीmasacci कर लेते हैं कि falling wedge pattern क्या होता है मार्केट में कफ़र्म होता है हमें डेड करना चाहिए हम इस pattern को कैसे पैचान सकते है तो चलिए आइए पहले इसके बारे में कुछ चर्चा कर लेते है कि pattern जो है हमें किस तरह से मतलब profit दे सकता है तो यह जो pattern है falling wedge pattern जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो जो बना के दी थी वो rising wedge pattern था उसमें हम लोग क्या देखते थे उसमें market जो है एक उपर से नीचे से जो है उपर की तरफ trend में जाता था अब trend में होता था और वहाँ पर जो है मतलब rising pattern त्यार होता था ठीक है ना तो वो rising pattern था और इसका जो है same बिल्कुल opposite है falling wedge pattern तो falling wedge pattern जो होता है यह जो होता है एक bullish reversal chart pattern होता है means हम कहा सकते है कि market जो है इससे पहले एक downtrend में चल रहा होता है और जब यह market में pattern जब falling wedge pattern जब form होता है तो उसके बाद हम यह कह सकते हैं कि अब जो है sellers की sellers जो है मतलब अब कम गिंती में आ रहे हैं और मतलब sellers की volume कम है अब जो है market का trend जो है reverse हो सकता है और अब जो है buyer जो है active हो सकते है means इसको हम एक bullish reversal pattern भी कह सकते हैं जो मंडी जो इसमें जो मंदी का trade चल रहा होता है अब हमको यह pattern जो है यह संकेत देता है यह sign देता है कि जो market में अभी मंदी का trend चल रहा है वो अब खतम होने जा रहा है अब जो है एक नई तेजी की शुरुवात होने वाली है तो चलिए आईए मैं आपको बताऊंगा कि इसको जो हम कैसे draw करते है कब form होता है कैसे हमको entry लिने चाहिए क्या stop loss होना चाहिए और हमारा क्या target होना चाहिए तो चलिए आईए अब इसके बारें बात करते हैं मैं इसको आपको पहले practically मैं इसको draw करके दिखाता हूँ कि market में किस तरह से यह pattern जो है यह मंदी चल रही है ठीक है अब इसके बाद यहां से जो है market ने थोड़ी दिर यहां पर support लिया support लेने के बाद market ने एक जो है नया high नहीं लगाया मतलब यह lower high लगाया lower high लगाने के आद market क्या करता है जो भी प्राइम ट्रेट कर रहे हैं UPSB stock में अब market यहां से एक जो है इसका एक फिर low लगाता है इस तरह से ठीक है प्राइस तरह से चलता है यहां पर पर price की movement होने बाद दो पर यहां से support लेकर price जो है इस levelทब तक फिर आता है अफ्यपर की level पर जाता है फिर यहां पर जो है इसका resistance मिलता है ठीक है और अब ही हमको उसमें किस तरह से trade लेना है कैसे pattern draw करना है वो देखिए अब हमने क्या करना है देखिए हमको यहाँ पर एक resistance मिल गया दूसरा resistance मिल गया तीसरा resistance मिल गया तो देखिए हमको कोई भी trend line draw करने के लिए minimum हमको 2 high चाहिए होते है या 2 low चाहिए होते है अब हम यह नीचे की तरफ भी same इस तरह ड्रॉख कर लेंगे रुकी पहले मैं इसको पहले complete कर देता हूं अब यहाँ पर भी market ने जो है एक नीचे की तरफ move दिखाई ठीक है अभी हम यहाँ पर trend line draw करने जा रहे हैं यह देखिए इस तरह से हमने एक यहाँ पर भी trend line draw कर दी सौरी इसको जो है मैं थोड़ा ऐसे कर देता हूं अब ही हम देखिए इसमें क्या होता है प्राइज सबसे पहले हमारा जो है फरस्ट क्राइटरिया क्या होना चाहिए इसमें हमारा फरस्ट क्राइटरिया यह होना चाहिए कि market एक downtrend में होना चाहिए, downtrend में होने के बाद market देखे, इस price पत तक आता है, नीचे तक आता है और यहाँ से एक support लेकर उपर की तरफ निकल जाता है उपर की तरफ जो है जब निकल गया तो हमको यहाँ पर इस तरह से यह देखिए, हमको यहाँ पर एक यह trend line draw करने का जो है opportunity मिल जाती है, अभी market फिड जो है नीचे की तरफ आता है अभी यहाँ पर हमको फिड यहाँ पर एक trend line draw करने की opportunity मिल गई अभी हमने क्या करना है, हमने अपना trend line यह इस तरह से extend कर देना है, आप जब भी कहीं trading कर रहे हैं, तो आपको इस तरह से आपको trend line आपके support जो भी इस तरह से आपको draw करते हुए चलना है अभी हमको देखे, हमने यहाँ पर यह जो level होता है, यह जो उपर की level है, इसको हम resistance बोलते हैं और यह जो नीचे के जहाँ से support हमारी हो गई, और नीचे हमने यह हमारे दो support हमको मिली, यह दो support हमने इसको trend line को extend करते हुए, आगे के तरफ आगे यह हमारा support line हो गई, तो देखिए, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हमने जो पिछले rising wedge pattern में चुछ सीका था, उसमें हमको जो है, एक नीचे से uptrend चाहिए होता था, नीचे से uptrend में वो pattern बनता था, और यह falling wedge pattern है, यह downtrend बनता है, अब यहाँ से देखिए, market क्या करता है, यहाँ पर जो है, अब जैसा कि आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर अब जो है, buyers की जो है, संख्या अब बढ़ने वाली है, और हमको यह पर एक pattern हमको यह pattern होता है, कि reversal होता है, bullish reversal pattern होता है, अब market देखिए, market जो है, इसको यहाँ से उपर की तरब को ब्रेक करने की कोशिश करता है, ठेके, देखिए, यह जो falling wedge pattern होता है, इसमें 70-80% ट्रेंड का reversal करता है, ट्रेंड reverse होता है यहाँ से, बट ऐसा नहीं है, कि मतलब हर बार ही ऐसा होगा, यह कई बार नीचे की तरब भी breakout दे सकता है, 20% cases में यह नीचे की तरब भी breakout देता है, बट हमको तो अपने multi confirmation पर trade करना है, तो हमको यहाँ पर डरने की कोई ज़रूत नहीं है, अब ही देखे, मैं आपको यहाँ पर इस figure में 이제 बता देता हूं कोई आपको आपकी entry कहाँ पर होने चाहिए, आपका stock loss कहाँ पर होना चाहिए, और आपका चलिए ठीक है और इसको थोड़ा सा हम बढ़ा कर लेते हैं यह 24 है तो इसको हम 28 कर लेते हैं तो यह हमारी entry हो गई तो आप लोग को यह दिखाई दे रहा होगा चलिए यह हमारी entry हो गई जब भी यहां पर इस pattern का breakout होगा जो यह उपर का हमने trend line draw करके रखा हुआ है जब भी पर जाने के बाद price जो है एक बार यह retracement करने के लिए trend line पर आता है वो तब उस time भी आप entry ले सकते हैं after that यह जो है जब फिर इसको break करें यहां पर इद्मान लेजी इसका यहां ब्रेक किया तो आप जो है अपनी entry यहां पर ले सकते हैं ठीक है तो यहां पर entry के आपके पास है कि जब भी यहां पर देखे क्योंकि यहां पर seller activate थे जब seller यहां पर activate थे तो धीरे धीरे volume जो आपको दिखना चाहिए वो volume में गिरावट आनी चाहिए मतलो volume जो है जो red color candle होगी वो धीरे धीरे कम होती जाए और यहां पर finally जो candle breakout दे उस candle का size बहुत अच्छा होना चाहि तब ही हम इसको breakout इसका मानेंगे otherwise कई बार यह fake breakout भी दे देते हैं so इस चीज़ का आपने जरूर धिहान दखना है कि जब यहां पर breakout because यहां पर trend change होने जा रहा है अब यहां पर एक दम से suddenly यहां पर wire activate होने वाले है so मतलब जो candle breakout दे रही है उस candle का size प्लस आपकी volume का candle का size ब ध्याम देना है तो दीखे चली मैंने आपको यहां पर entry समझा दे कि entry आप यहां पर एक candle बड़ी candle close होती है उसके ऊपर entry ले सकते हैं second आप क्या कर सकते हैं यह price जो है यहां से breakout किया breakout करने के आद ऊपर की तरफ गया थोड़ा सा फिर जब ही retracement करने के लिए आता है तो यहा बड़ी candle देखकर entry ले सकते हैं या फिर आप इस हाई को cross होनी दीजिए इस हाई को जहां पर मैंने entry point लिख रखा है आप यहां पर entry ले सकते हैं second देखिए अब यहां पर stop loss कहा होना चीह stop loss आपको यहां पर रखना है यह आपका stop loss हो गया यह stop loss है आपका ठीक है तो यहां आप stop loss रख सकते हैं बाकि देखिए आपके पास यहां पर एक काम और कर सकते हैं यहां पर जो भी candle breakout दे रही है जो भी candle मानल यहां पर एक candle ने breakout दिया बड़ी candle है आप stop loss यहां पर भी रह सकते हैं अगर आप जादा risk नहीं लेना चाहते बट यह stop loss इस तरह का stop loss रखना risky हो जो है मतलब save खेलना चाहते हैं save अगर trade करना चाहते हैं तो यह आपका SL होना चाहिए और target देखिए देखिए जो falling wedge pattern है और rising wedge pattern है इसमें जादता target जो हम support और resistance जो हमारे आसपास के support और resistance है हम उसको देखकर चलते हैं ठेकन अगर आप उसको देखकर भी साथ पता क्या है आ आप जो है जितना multi confirmation add करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा मान लिजे यहां पर कोई resistance है तो आपको यहां पर book कर लेना है otherwise हम जो इसको book करते हैं वो यह जहां से हमने इसका यह उपर की जो हमने ट्रेंड लाइन जो हमने ड्रॉव करके रखी होई है यह जो ट्रेंड आपका हो गया target तो this is your target यह आपका हो गया अभी आपकी देखिए यहां पर आपकी यह entry है ठीक है यह entry होगी आपकी stop loss माने आपको दो तरीके बता दिये है या तो आप जो है candle जो breakout कर रही है देखिए जो candle breakout कर रही है अगर इस pattern में जायतर मैंने आपको जो दूसरे और pattern ब वैज में और rising वैज में आप जो है जो candle breakout कर रही है उसकी previous candle के निचे आप अपना stop loss रखे अगर आप बहुत बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहते है stop loss वैसे आपको यहां पर रखते है अगर आप बिल्कुल safe खिलना चाहते है तो आप stop loss यहां पर रखिए otherwise जो candle breakout कर रही है बिल्के low के निचे आप यहां पर stop loss रह सकते हैं target जो है देखे target बुक करने भी कई तरीके है यह जो high आपको दिख रहा है यह जो high आपको दिख रहा है आप यहां पर कुछ quantity बुक कर सकते हैं तो आप अगर अपने stop loss को ट्रेल करना सीख गए तो आप जो है market से एक अच्छ pattern में लेकर चलता हूँ वहाँ पर हम देखेंगे वहाँ पर भी हम draw करके देखेंगे कि आप लोग को अच्छी समझ में आए और मैं आप लोग उसी क्रिवाइश टोर करूंगा जो भी मेरे दोस्त चैनल को पहली बार देख रहे हैं पिलिस चैनल को subscribe जरूर कर लिजिए क्यो पूरा कोर्स आपको वहाँ पर फ्री में दिया जाएगा बिल्कुल absolutely free होगा यहां पर YouTube में आपको बहुत जल्दी में वीडियो बना कर देने वाला हूँ दो घंटे से तीन घंटे की वीडियो होगी उसको जरूर देखिएगा चलते हैं एलाइसी का चार्ट हमने खोल रख लाए था कि आपको एक downtrend चाहिए तो यहां पर देखिए LIC में अपने पास है कि यह downtrend है अब यह downtrend है यहां पर एक इस ने lower high बनाया उसके बाद यहां पर support लेते हुए इस trend line पर उसके बाद फिर यहां पर एक जो है lower high बनाया अभी इसको हमने extend कर लिया और यहां पर हमार पर three touches हो गए देखिए यहां पर आपके पास falling badge pattern में कम से कम दो touches होना तो बहुत जरूरी है हां अगर वो touches तीन हो जाते हैं वो touches चार हो जाते हैं तो वो सोने पर सुहा गया है वो best है बहुत अच्छी चीज है और same देखिए हमने क्या किया हमने यहां पर भी जो है यह देखिए मार्किट ने यहां पर gap down opening के gap down opening करने के बाद जो है यह 394 के level से यहां से bounce back किया तो हमको क्या हुआ हमको यहां पर जो है यह देखिए दो low मिल गए तो दो low को हमने पकड़ा और इस तरह से trend and extend कर दी तो यह हमारा falling badge pattern हो गया देखिए falling badge pattern जो है मैं आपको बता द जैसा भी हमने एक ऊपर से trend line draw करी थी और एक नीचे से trend line draw करी थी ठीक है आपको समझ में आ रहा होगा मैं उमेद करता हूँ कि आपको चीजे समझ में आ रही होगी I hope that you understand everything तो यह बिल्कुल सेम जो है जैसा कि आप यह देख सकते हैं यह लकडी काटने वाली जो है एक्स ज trend line draw करी वो trend line यह देखिए इस तरसी trend line हो गई तो सेम जो है मतलब इसी figure में यह काम करता है तो इसलिए मैंने आप लोग के लिए picture रखी हुई थी कि चलिए मैं आप लोग को समझा दूंगा थोड़ी चीजे अच्छे समझ में आ जाए तो अच्छा रहता है आगे के लिए क इस तरह से बनाना चालू किया और यहां पर देखिए यह जो इस ने breakout दिया है यह देखिए यह जो breakout के उपर देखिए जो मैंने आपको पिछ़़ी वीडियो में भी समझाया था आप लास्ट हाई को भी देख सकते हैं लास्ट हाई के उपर भी आप इस तरह से resistance ड्रॉ कर स सकते हैं जब उस resistance वो क्रोस करता है तब वहां पर entry आप लेते हैं तो आपके लिए जो बहुत अच्छी entry होती है वो multi confirmation entry हो जाती है ठीक है तो आप यहां पर breakout के उपर इस देखिए LIC ने जो है breakout दिया था 384 पर दिया था तो आप 385 पर भी अपना trade ले सकते थे और जो है मत करना है बिल्कुल सिंपल है कोई rocket science नहीं है इसमें जो last high लगा हुआ है उस high को cross होने का weight करना है जब वो high cross होता है वहां पर candle closing आ जाते देखिए आपको profit जरूर आपका एक गोर पे कम हो जाएगा but आपको मतलब यह confidence रहेगा trade में की यह trade मेरा बिल्कुल ok जाएगा 99% आप 10-15 मिट में निकाल देते होंगे जैसे मानली जी आपने किसी stock में 2000 पे आपने बेनिफिट किया तो आप दूसरी stock के लिए आप 10,000 पे भी loss करने के लिए तैयार हो जाते हो तो हमको यहां पर प्रॉफिट बड़े रखने है stop loss छोटे रखने है तो इस चीज का जरूर दिया आपको यह देखिए अब मैं इसको दिखाता हूँ SBI को SBI ने तो हाली में भी breakout किया है तो यहां पर देखिए यह देखिए ऊपर से जैसा मैंने आपको बताया था कि हमको यहां पर देखिए 2 lower high मिल गए और इसी को हमने extend कर दिया हमने इसको यहां पर extend करते हुए आई और यहां पर देखिए हमको एक और यहां पर touches मिले अब यहां पर हमारा one two and इसको भी हम ले सकते हैं three and four अब यहां पर देखिए हमारा four touches हो चुके थे तो हमको जो है मतलब एक confidence आ रहा था कि नहीं अब यहां पर जो ही breakout होने वाला है finally देखिए यहां पर opening ही gap up हो गई थी gap up opening ह हो गे थी अभी देखिए हमारा target तो जो है यह है target अभी target यह आया नहीं है हमारा near about two fifty two forty two two fifty के बीच का target है तो यह target जो है इसका निकल के आता है बट आप चाहें तो यहां पर भी एक जो है इसको देखिए मैंने जैसा कि आपको बताया कि यहां पर अधिकता जो है support resistance पर जाएगा और picture बड़ी आपको दिखाई देगी मैंने इसको three hours में कर दिया है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि यह देखिए इसी level पर multiple touches है one touch two touch three touch four touch five touch तो यहां पर five touches हो चुके हैं अब मेरे हिसाब से जो है अब यह इस बार आता है तो यह 200 का level इसको cross कर देना चाहिए इसमें हमारा target 240 to 250 का है इसमें भी देखिए कितना अच्छा जो है एक falling bash pattern इसमें फॉर्म हुआ था चली मैं आपको कुछ और pattern में बतायता हूं बजाज finance में मैंने देखा था यह pattern फॉर्म हुआ था तो बजाज finance का चार्ट खोल लेते हैं यह देखिए अब मैंने बजाज finance का चार्ट खोल लिया है तो आपको मैं यहां पर ड्रो करके दिखाता हूं बजा शुर्म हो पहले वन हावर करता हूं जो अब दोबारा कर लेंगे जो कोई हम यहां पर देखिए इस तरह से हमको यह देखिए हमने यहां पर जो है वान टू थ्री हमने तीन जो है लोगर अब मैं इसको जो है टू आवर का चार्ट कर लेता हूं और पिक्चर बड़ी करके आपको दिखाता हूं यहां देखिए अब यहां पर कि नीचे जो है मल्टीपल टॉचिस यहां पर हो चुके हैं ठीक है नीचे जो है अच्छा एक चीज में आपको और बता दूँ जो मैंने ये दो से धाई गुना जादा होना चाहिए ये जो गयाप है ठीक है और ये जो आप ये trendline कर इसको draw करते हैं ये बिल्कुल इस तरह से मतलब ये trendline एक दूसरे को आगे जाकर cross over करने चाहिए जैसे यहाँ पर आदेखिए आपने यहाँ पर cross over कर रहा है तो मतलब ये cross over भी करन ये बिल्कुल similar नहीं होने चाहिए बिल्कुल जैसे हम एक channel draw करते हैं तो वो channel नहीं होना चाहिए हमने channel नहीं draw करना है ये हमने जो है मतलब ये जरूर देख लेनी है कि ये जो हमने trendline दोनों draw करके रखी हुई है ये आगे जाके cross over जरूर होने चाहिए अगर इसको हम extend करते है ठीक है तो चलिए यहां पर हमारी यहां पर entry हो गई थी बजाज finance में अभी यहां भी हमारा target जो है target आया नहीं है target हमारा 3000 रुपीज का है तो यहां पर जो देखिए अच्छा एक चीज मैं यहां पर मैं आपको और बता रहा था कि entry मैं आपको एक वार से समझायता हूँ जायतर मेरे दोस्तों का मतलब जो भी मेरे फ्रेंड मेरे वीडियो देख रहे हैं उन लोग की मेरे को अधिकतर मेल वगरा आती है कि सर हमको entry ने बहुत जाया प्रॉलम होती है तो entry के लिए दिखिए जैसे मैंने आपको बता है अगर आपकी entry सही है तो आपका सब कुछ सही अगर आपकी entry सही नहीं है आपका level सही से draw नहीं किया हुआ है तो वह भी गलत हो जाएगा तो यहां पर देखिए last high जो लगा हुआ है यह देखिए जो swing high जो लगा हुआ हुआ है यहां पर तो हमने क्या करना है देखिए बिल्कुल simple है हमने यहां पर जो है इसको इस तरह स यहां पर हमेंटरी की ले और हमने करने कार टाम सब्लाफ लगा itल्स यहां पर चुका है बड़ हमको एंटरी कनि पर देखिए यहां पर यहां पर दन पर दो हॉपर यहां पर आपट जो हमने यह ड्रॉ करके रखा था जिसको हमके resistance कहते हैं यह resistance के उपर closing आ चुकी है और closing आने के बाद देखे इसका जो high लगा हुआ है यह लगा हुआ है 2100 रुपेका तो हम यहाँ पर 205 रुपे पर अपनी जो है trade यहाँ पर execute कर सकते थे तो देखे कभी भी trade करीं multi confirmation के साथ क करिए without confirmation trade मत करिए वह जो है मतलब dangerous हो सकता है चली मैं आपको उसमें एक डावर में बना था मैं आपको डावर में दिखायता हूँ तो देखे जो चार्ट में आपको दिखा रहा हूँ न प्लीज रिक्वेस्ट है आपसे एक बर जरूर जाके आप इसको ड्रॉव करके देखते ही आपको पता चल जाए कि इस चार्ट में कौन सा पैटन मन रहा है तो इतना मतलब इसको अपनी आपको को train करके रखिए अब देखिए यहां और के चार्ट में दीखे क्या हो रहा है यहां देखिए यहां पर देखिए यहां पर हमारे पास देखिए दो हमारे पास लोवर हाई थे यहां पर अभी इसी को हमने बाउंस बैक कर रहा था और ओपर वाले trend line को टच कर रहा था ठीक है और यहां पर देखिए अभी हमने इसको यहां पर ड्रौ कर लिया हमार पास 1,2 और यह 3,3 touches हो गए और इस ही को हमने एकस्टेंड करना है ठीक है आपके यह जो trend line जो आप ड्रौ कर रहे हैं यह trend line ड्रोक आ बहुत अच्छे से करना है आप जितने प्रैक्टिस करना चालू कर देंगे उतने आपके लिए अच्छा रहेगा ठीक है ट्रेड ढूलने बहुत आसानी होगी तो चलिए हमने इसको इस तरह से कर लिया है अब यह देखिए अभी हम इसको फॉलिंग बैच पैटन कहेंगे तो यह जो हाई जब ही क्रोस कर रहा है ठीक है यह जो हाई लगा हुआ है यह आप 440 रुपे का लगा हुआ है तो 440 के आद आप 442 पर एंट्री ले सकते हैं सेकेंड जो मैंने आपको क्रेटी जी एक और बताया था कि यह तो मतलब यह मानने जी कोई ऐसे केंडल बनती है जो केंडल 4-5% की बन गए अभी इसका देखिए 432 लो है और 447 रुपे हाई है तो यहाँ पर पंदर रुपे का जो है डिफ्रेंस आ गया है तो यहाँ पर 4% क जो है यह केंडल 4% की है तो अभी हम इतना उपर एंट्री भी नहीं लेंगे इतना उपर एंट्री लेंगे तो हमारा स्टॉप लोस काफी बड़ा हो जाएगा हमने अपना स्टॉप लोस का भी ध्यान लखना है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है केंडल ने ब्रेक 451 से फिर यहां पर 440 पर आया है, 439 पर आया है, तो आप यहां पर एंट्री ले सकते हैं, देखें एंट्री उतनी लिजिए कि आपके कैपिटल पर फरक ना पड़े, अगर आपका स्टोप लोस भी हीट होता है, तो अगर आपकी एंट्री सही होगी, तो फिर आपके टार्ग यह देखिए, यह इसके एक सपोर्ट था, ठीक है, इस लेवल पर आकर, यह जो लेवल था हमारा, यह 475 पर था, इस लेवल पर आकर यहां पर नीचे आता था, फिर जो है, सपोर्ट लेकर उपर की तरफ जाता था, नियरोड पाउंस सो बीस के पास, फिर इसी लेवल पर आ तो यहां पर देखिए, अब स्टॉप लोज देखिए, हमारा कितना चोटा सा था, स्टॉप लोज आप यहां पर रखते है, अगर 430 पर रखते, तो यहां पर देखिए, आपको 476 रपे, इसका रिस्क रिवार्ट रैश्यो बहुत अच्छा होता है, फॉलिंग वैज अगर दो भी हीट हो जाते हैं, और एक भी आपको प्रॉफिट आ जाता है, तो दोनों का लॉस भी कवर काएगा, प्लस जो है, मतलब आपको बहुत अच्छे प्रॉफिट में भी रखेगा, तो मतलब बहुत अच्छा रिस्क रिवार्ट रेश्यो वाला यह पैटन है, चल अगर हम अनाल्सिस कर रहे हैं, तो एक डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, यहां से इसने यह लेवल था, यह लेवल था 76 रॉपे का, चैत्तर रॉपे पर आने के बाद यहां से बाउंस बैक किया, और यहां पर इसने फर्स्ट हाई बनाया, फिर नीचे की तरफ यहां तक यह लेवल था 79 रॉपीस तक, फिर इसने एक लोवर हाई बनाया, अब यहां पर हमको दो लोवर हाई मिल चुके हैं, अब दो लोवर हाई मिलने के बाद, हमने इस तरह से अपना ट्रेंड लाइन को अपने एक्स्टेंड कर लिया, ठीक है, और नीचे देखिए, हमारे पास एक लोव ये है, एक लोव ये है, एक लोव ये है, तो यहां पर हमने इन लोव को पकड़ कर एक ट्रेंड लाइन ड्रोव कर ली, और फाइनली देखिए, यहां पर ब्रेक आउट हुआ, अभी देखिए, मैं आपर दुबारा आपको एंट्री समझाओंगा, कि आपको ट्रेंड लाइन तो यहां पर ब्रेक आउट हो चुका है कितने पर 75 पर ठीक है ना बट हमको एंट्री लेनी है इस जो रजिस्टेंस हमने ड्राव करके रखा हुआ इसके उपर तो यह 76 पर हमको एंट्री मिल रही है कोई बात नहीं और हमारा जो है टार्गेट देखिए आप अच्छे से अचीव हो गए है तो अभी मैं आप लोगों को एक चाट पैटन में और दिखाता हूँ यह बनाता सायद LIC में हां तो LIC में आपको दिखा धिता हूँ यह कहां पर बना था यहां पर मैं को देखें किया हो रहा है सबसे पहले तो हमारा first जो हमारा rule है सबसे पहले बात थो अपने discipline को follow करते हुए चलना है trade नहीं मिलता है कोई बात दिन trages Deswegen करेंगे ठीक है न बट करेंगे तो confirmation trait करेंगे यहाँ पर देखे हमारे यहाँ फस्ट rule था हमको जो भी और यहां पर देख सकते हैं, दूसरा लोव़ रही बनाया और यहां पर दो लोग मिलेए याद उस तरह से जाए कर दिया था और देख्या यहां पर जो विए चरण नीचे कbenग ब्रोन को इसने कभी própria करके नीचे कर आप मोंट नहीं यहां पर भी हमने जो हाइ जो इसका लगा हुआ है लास्ट प्रेवियस लगा हुआ है वहाँ पर रिस्टेंस ड्रॉ कर लिया उसका ब्रेक आउट हुआ तो फाइनली हमने इसको ट्रेड किया ठीक है तो चलिए मैं उमीद करता हूँ कि जो है जो चार्ट पैटन में आपको सि कम भी अगर मार्केट को देते हैं चार्ट को देते हैं प्रेक्टिस करने में तो वो देखिए आपको आगे जाकर बहुत पैसे देने वाला है देखिए कोई भी प्रफेशनल ट्रेडर यू रही नहीं बन जाता बहुत मेहनत करनी पड़ती है बहुत दिन रह देख करना पोई प्रॉलम आ रही है तो आप जाए एक बार video फिर देखिए फिर आप practice कर रहें फिर नहीं समाझ बार एक बार video फिर देखिए अगर फिर भी कोई प्रोलम आती है आप मुझे जो है comment box में आप आईए कि आपको क्या प्रॉल्म आ रही है मैं कोशिश करूँगा कि आपकी प्रॉल्म जो है सौर्व कर सकूं सेकिंड जो है आप चाहें तो मेरे टेलिग्राम चैनल जोईन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शिन में लिंक दिया हुआ है आप वहाँ पर जो है 65,000 प्लस जो है और कि आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके मोटिऴेट करिएगा थैंकियू